हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, धनतेरस के पावन पर्व के पहले आप लोगों के जीवन में यह तीन घटनाएं हर हाल में होकर रहेंगी। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि मनुष्य के जीवन में दुख और सुख आते जाते रहते हैं। मनुष्य को अपने कर्मों के अनुसार फलों की प्राप्ति होती है, परंतु भगवान कुबेर देव जब भी किसी भी जातक पर प्रसन्न होते हैं, उन लोगों के जीवन में कई प्रकार की खुशियां, कई प्रकार के जीवन में प्रसन्नता और सफलता को हासिल करवाते हैं। ऐसे में कुछ ऐसा ही आप लोगों के जीवन में धनतेरस से पहले और धनतेरस के बाद होने वाला है। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप लोगों के जीवन में यह तीन घटनाएं धनतेरस से पहले और धनतेरस के बाद होने वाली हैं, जिसको जानना सिर्फ और सिर्फ आपके लिए आवश्यक होगा। ज्योतिष शास्त्र की माने तो ये तीन ऐसी घटनाएं होंगी जिससे कि आप अपने जीवन में जितनी भी सुख समृद्धि को पाना चाहते हैं उन सभी को प्राप्त करके अपनी सभी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। आपको बताना चाहेंगे यह तीन जानकारियों के बारे में कि ऐसी तीन कौन सी घटनाएं हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना, सुनना और समझना चाहिए और आपको ही अकेले में देखना चाहिए। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि यह तीन घटनाएं ऐसी होंगी जिनसे कि आप लोगों के जीवन और जिंदगी की रूपरेखा में बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है और आप लोगों के जितनी भी समस्याएं हैं उन सभी समस्याओं से आपको छुटकारा यही तीन घटनाएं करवाने वाला है। मित्रों, अगर आप अकेले हैं तो ही इस वीडियो को पूरा देखें, अन्यथा आप इस वीडियो को यहीं पे स्किप कर सकते हैं। मित्रों, क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली जानकारियां आपके जीवन से जुड़े उन तमाम रहस्यों के बारे में हैं जिसको सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना, सुनना और समझना चाहिए। तो मित्रों, वीडियो को आखिर तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, धनतेरस का पावन पर्व भगवान कुबेर देव और धन्वंतरी के लिए पूजा उपासना की जाती है और धन की देवी माता लक्ष्मी जी और भगवान गणेश जी की पूजा उपासना की जाती है। ऐसे में आप लोगों को इस मौके पर आर्थिक लाभ मिलेंगे, घर परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा। आप अपने निवास स्थान पर बदलाव कर सकते हैं, निवास स्थान बदलने का विचार बना सकते हैं। आप नया वाहन, नया घर, नई प्रॉपर्टी या नए सामान की खरीदारी कर सकते हैं। आपके मन में ऐसे विचार आएंगे जिनसे कि आप अपने निवास स्थान को बदलने का विचार कर सकते हैं। परिवार के लोगों या मित्रों के साथ निवेश कर सकते हैं। आपकी मनचाही इच्छा पूरी होने के योग बन रहे हैं। आप कोई जमीन या मकान खरीदने का विचार बना सकते हैं। धन संबंधित मामलों में आपको बहुत ज्यादा लाभ मिलने वाले हैं। सभी परिवर्तन आपके लिए अनुकूल रहेंगे।
आपके लिए नई खुशियों को लाएंगे। आपको आर्थिक लाभ के नए नए अवसर प्राप्त होंगे। निजी जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान होने वाला है। आप परिवार के सदस्यों के साथ हंसी खुशी से समय व्यतीत करेंगे। आपका व्यवहार अच्छा रहेगा, जिससे आपको लाभ मिलेंगे और जीवन में सभी प्रकार के दुखों का नाश होने वाला है। इसके साथ साथ आपकी वित्तीय स्थितियां भी काफी अच्छी रहने वाली हैं। संतान की ओर से आपको शुभ समाचार मिलने की संभावना है। आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने गुस्से वाली प्रवृत्ति को शांत बनाए रखें, क्योंकि गुस्से में आप काफी हद तक बहुत कुछ ऐसा कर जाते हैं जिनसे बाद में आपको पछताना पड़ता है। आपको बताना चाहेंगे कि धनतेरस के पावन पर्व पर आप लोगों को बहुत सारी खुशियां, खूब सारी खुशियां और ज्यादा से ज्यादा संपत्ति मिल सकती हैं। आप अपने धन संपत्ति में विस्तार कर सकते हैं और अपने बिजनेस व्यापार को बढ़ाने वाले हैं। मित्रों, आप अपने संपत्ति और व्यापार में कार्यक्षेत्र में बढ़ोतरी कर सकते हैं। बिजनेस में आपकी वृद्धि होगी और रुके वेतन भी आपके जरूर मिलेंगे। आपको खूब खुशियां मिलने वाली हैं। आय के मजबूत साधन भी मिलेंगे। माता लक्ष्मी जी आपके घर में प्रवेश करने वाली हैं, जिनसे जिनके भी पास धन की कमी है उन्हें काफी अच्छे धन की सौगात मां लक्ष्मी जी की कृपा से, भगवान श्री गणेश जी की कृपा से मिल सकती हैं। आपके जीवन में जिस भी प्रकार की समस्याएं, चाहे आप आर्थिक स्थितियों में गुजर रहे हों या फिर कुछ ऐसी परिस्थितियों में फंसे हुए हैं जिनसे निकलना थोड़ा मुश्किल है, उन सबों से आपको छुटकारा मिलेगा। भगवान कुबेर देव की कृपा से आपको खूब सारा पैसा और सच्चा प्यार मिलेगा। आप अपने सभी कार्य समय से पूरा करेंगे। मित्रों, आप लोगों को कुछ नए अनुभव मिलने के योग बन रहे हैं। आप अपने कार्यस्थल पर दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल करते हुए सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित कर देंगे। आपकी पुरानी योजनाएं इस समय पूरी होती हुई दिखाई दे रही हैं। तरक्की के कई नए रास्ते भी खुलने के योग हैं। आपको बताना चाहेंगे कि आगे जो जानकारियां दी जा रही हैं उन्हें सिर्फ और सिर्फ आपको ही सुनना समझना चाहिए, क्योंकि आगे की जानकारियां आपके जीवन से जुड़े उन तमाम रहस्यों के बारे में हैं जो कि आप लोगों के जीवन में बड़ा परिवर्तन करने वाला है। मित्रों, आप लोगों को हर प्रकार से लाभ मिलेगा, हर प्रकार से खुशियां मिलेंगी और हर प्रकार से धन दौलत की प्राप्ति होने वाली है। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो।